नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 24 अप्रैल सोमवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। प्रधानमंत्री मोदी कल 25 अप्रैल को कोच्चि को वाटर मेट्रो की सौगात देने जा रहे हैं। पीएम मोदी देश को पहली वाटर मेट्रो सौंपेंगे। इस मेट्रो को लंबे समय बाद हरी झंडी मिली है। वाटर मेट्रो दूसरी मेट्रो से अलग है। ये पटरियों पर नहीं बल्कि पानी पर चलेगी। जानकारी के मुताबिक इस प्रोजेक्ट के लिए तेईस वाटर बोट्स और चौदह टर्मिनल होंगे, जिनमें से चार टर्मिनल शुरू हो चुके हैं। हालांकि प्रोजेक्ट पूरा नहीं हुआ है। जब प्रोजेक्ट ऑपरेशनल हो जाएगा तो सर्विस में अठहत्तर बोट्स और अड़तीस टर्मिनल होंगे। ये पूरे एशिया में पहली वाटर मेट्रो है। इसको बनाने में करीब सात सौ सैंतालीस करोड़ रुपए का खर्च आया है। एक मेट्रो बोट की कीमत सात करोड़ रुपए है। इस बोट में कई फीचर्स होंगे। इसमें एक बार में सौ लोग यात्रा कर सकेंगे। राजस्थान में राज्य सरकार की जन कल्याणकारी योजनाओं का सीधा जनता तक फायदा पहुंचाने और इनका लाभ लेने में आ रही अड़चनें दूर करने के मकसद से मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की पहल पर प्रदेश भर में आज सोमवार से राहत शिविर लगाए जाएंगे। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा कि प्रदेश में प्रत्येक जरूरतमंद परिवार को राज्य सरकार की जन कल्याणकारी योजनाओं से जोड़कर महंगाई से राहत दिलाई जाएगी। इसके लिए 24 अप्रैल से 30 जून तक प्रदेश में महंगाई राहत शिविर आयोजित होंगे। इस दौरान ये शिविर सुबह 10 बजे से शाम के 6 बजे तक लगेंगे। राजस्थान के भाजपा नेता प्रतिपक्ष राजेंद्र राठौड़ ने महंगाई राहत कैंपों को लेकर गहलोत सरकार पर निशाना साधा है। राठौड़ ने भाजपा मुख्यालय पर प्रेस वार्ता में कहा कि इस सरकार के छह महीने का कार्यकाल शेष रह गया है और अब उसे महंगाई से राहत की याद आई है, जबकि सरकार का चुनावी घोषणा पत्र, जिसे सरकारी दस्तावेज भी बनाया गया था, उसमें लोगों को महंगाई से राहत दिलाने का उल्लेख किया गया था। राठौड़ ने कहा कि सरकार सस्ती लोकप्रियता हासिल करने के लिए ये कैंप लगा रही है। भरी धूप में बुलाकर लोगों को रजिस्ट्रेशन के नाम पर परेशान किया जाएगा। उन्होंने कांग्रेसी कार्यकर्ताओं को इन कैंपों की जिम्मेदारी देने के मामले को लेकर भी सरकार को घेरा और कहा कि सरकार इन कैंपों का कांग्रेसीकरण कर रही है। राजस्थान में एक बार फिर से मौसम बदला है। सीकर में रविवार सुबह बारिश हुई। जयपुर में भी दोपहर बाद आंधी चली और कुछ इलाकों में बरसात हुई। मौसम विभाग ने आज सत्रह जिलों में बारिश होने की संभावना जताई है। इस दौरान जयपुर और आसपास के क्षेत्रों में बिजली भी गिर सकती है। साथ ही 40 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से आंधी चल सकती है। मौसम विशेषज्ञों के अनुसार 24 घंटों में जयपुर, अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली, झुंझुनू, सीकर, चूरू, नागौर, हनुमानगढ़, दौसा और bikaner में आंधी के साथ बारिश होने की संभावना है। इसके बाद 24 और 25 अप्रैल से मौसम शुष्क रहने की संभावना है। वहीं 26 अप्रैल को राजस्थान के दक्षिणी हिस्से में धूल भरी आंधी चलने के साथ बारिश हो सकती है। राजस्थान के पूर्व उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट ने कहा कि उन्होंने राज्य की पूर्ववर्ती वसुंधरा सरकार के समय हुए भ्रष्टाचार के मुद्दे को उठाकर कोई गलत काम नहीं किया है। पायलट ने झारखंड महादेव की पूजा अर्चना के बाद आज यहां मीडिया से बात की। उन्होंने पूजा अर्चना कर देश एवं प्रदेश की सुख समृद्धि एवं खुशहाली की कामना की। उन्होंने कहा, कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने लोकसभा में मुद्दा उठाया है। भाजपा के शासन में जो भ्रष्टाचार हो रहा है, हम सब भाजपा के भ्रष्टाचार का मुद्दा उठाते हैं। मैंने कोई गलत नहीं किया। राजस्थान भाजपा सरकार में तरह तरह के माफिया पनपे थे, उसके तहत मैंने अनशन रखा था। दो हफ्ते हो गए, अभी तक कार्रवाई नहीं हुई।
जयपुर में भीषण गर्मी को देखते हुए आराध्य गोविंद देव जी मंदिर में पाँच मई से जल यात्रा उत्सव की शुरुआत होगी। पहली जल यात्रा झांकी पाँच मई को दोपहर साढ़े बारह बजे शुरू होगी, जो बारह पैंतालीस तक रहेगी। इसमें ठाकुर जी के चारों तरफ रिमझिम फव्वारे लगाए जाएंगे और फल अर्पित होंगे। ज्येष्ठ मास छह जून से शुरू हो रहा है। इसके साथ ही शहर के मंदिरों में जल विहार झांकी सजेगी। ठाकुर जी को जल विहार कराया जाएगा। शहर के आराध्य गोविंद देव जी मंदिर में वैशाख पूर्णिमा पर पाँच मई से ठाकुर जी रियासतकालीन चांदी के फव्वारे के बीच जल विहार करेंगे। वहीं शहर के राधा गोपीनाथ जी, राधा दामोदर जी, आनंद कृष्ण बिहारी जी सहित अन्य मंदिरों में भी ठाकुर जी को जल विहार कराया जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज 24 अप्रैल को रीवा आएंगे। वे यहां एसएएफ मैदान में आयोजित होने वाले राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस के दिन मोदी सात हजार पाँच सौ तिहत्तर करोड़ रुपए की योजनाओं का शिलान्यास करेंगे। वहीं दूसरी तरफ रेलवे को भी कई सौगात देंगे। तैयारियों के लिए रेलवे स्टेशन का रंग रोगन शुरू हो गया है। साथ ही मुख्य गेट के अलावा दो स्पेशल मार्ग भी बनाए गए हैं। पीएम और रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव के इस दौरे को लेकर अफसर अलर्ट हैं। इस दौरे को लेकर पश्चिमी मध्य रेलवे के आला अधिकारी एक पखवाड़े से रीवा में डेरा जमाए हुए हैं। कृषि और किसानों के सर्वांगीण विकास के लिए राज्य सरकार ने विभिन्न योजनाओं के तहत पाँच सौ बानवे करोड़ रुपए का प्रावधान किया है। इस प्रस्ताव को सीएम अशोक गहलोत ने मंजूरी दी है। इस निर्णय से नैनो यूरिया के ड्रोन से छिड़काव के लिए चार करोड़ पचास लाख रुपए की लागत आएगी, जिसके लिए दस हजार हेक्टेयर क्षेत्र में लागत के पचहत्तर प्रतिशत अथवा अधिकतम पैंतालीस सौ रुपये प्रति हेक्टेयर की अनुदानित दर रखी गई है। वहीं पाँच लाख भूमिहीन श्रमिकों को हस्तचालित कृषि यंत्र खरीदने के लिए प्रति परिवार पाँच हजार रुपये का अनुदान दिया जाएगा। इसमें राज्य सरकार ढाई सौ करोड़ रुपए का व्यय करेगी। सीकर सांसद सुमेधानंद सरस्वती ने कांग्रेस सरकार को जमकर घेरा। सांसद ने कहा कि जो महात्मा गांधी अपनी पूरी जिंदगी हिंदी के लिए तड़पते रहे, सरकार ने उनके नाम पर अंग्रेजी मीडियम स्कूल खोलकर उन्हें बदनाम किया है। सांसद ने रविवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर 28 अप्रैल को होने वाली जन आक्रोश रैली को लेकर जानकारी दी। सुमेधानंद सरस्वती ने कहा कि राजस्थान में कांग्रेस सरकार के चार साल में हुए भ्रष्टाचार और विफलताओं के विरोध में 28 अप्रैल को सीकर में जन आक्रोश रैली का आयोजन किया जा रहा है। कोटा पुलिस ने चोरी और गुम हुए मोबाइल को ट्रेस करते हुए उनके मालिकों को सुपुर्द किया है। एसपी शरद चौधरी और पुलिस टीम ने मोबाइल उनके मालिकों को सौंपे। एसपी शरद चौधरी ने बताया कि कोटा के नयापुरा, भीमगंज मंडी, रेलवे कॉलोनी और कुन्हाड़ी इलाकों से गुम हुए और चोरी हुए मोबाइलों को ट्रेस करने के लिए टीमें बनाई गई थी। पुलिस ने बेहतरीन काम करते हुए तकनीकी अनुसंधान की मदद से मोबाइल को ट्रेस करने में सफलता हासिल की। ऐसे 160 मोबाइलों को ट्रेस कर बरामद किया गया।
जयपुर के बजाज नगर थाना इलाके में घर की अलमारी में रखा रुपयों से भरा बैग और ज्वेलरी चोरी होने के मामले का आज पुलिस ने खुलासा कर दिया है। पुलिस ने चोरी की वारदात करने वाले घर के नौकर ड्राइवर सहित उनके एक सहयोगी को गिरफ्तार कर चोरी किए गए 25 लाख रुपए और 20 लाख रुपए के जेवरात बरामद कर लिए हैं। डीसीपी ईस्ट ज्ञानचंद यादव ने बताया कि पुलिस के पास दुष्यंत मल्होत्रा आए और शिकायत दी कि उनके घर से लाखों रुपए की नकदी और जेवरात चोरी हो गए। घटना के बाद से नौकर राधेश्याम और चालक भागचंद भी गायब हैं। जयपुर एयरपोर्ट पर करीब 46 लाख रुपए का सोना पकड़ा गया है। शारजाह से जयपुर आई फ्लाइट से कस्टम अधिकारियों ने एक यात्री को पकड़ा है। जांच के दौरान यात्री के बॉक्स से सोने की छड़ियां मिली हैं। इनसे करीब सात सौ छप्पन ग्राम सोना निकला है। इस सोने की कुल कीमत छियालीस लाख चौंसठ हजार पाँच सौ बीस रुपये बताई गई है। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की 26 अप्रैल को bikaner में होने वाली राजनीतिक सभा के रंग में भंग डालने के लिए प्राइवेट स्कूल्स के टीचर्स लामबंद हो रहे हैं। दरअसल राज्य भर के दस हजार से ज़्यादा स्कूल्स को पिछले साल फ्री एडमिशन वाले एक लाख से ज़्यादा स्टूडेंट्स की फीस अब तक नहीं मिली है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार माध्यमिक शिक्षा निदेशालय की लापरवाही के चलते ये परेशान प्राइवेट स्कूल के संचालक अब मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के समक्ष प्रदर्शन करेंगे। गहलोत 26 अप्रैल को bikaner आ रहे हैं। स्कूल एजुकेशन वेलफेयर एसोसिएशन के प्रदेशाध्यक्ष कोडाराम भादु ने बताया कि राजस्थान के दस हज़ार चार सौ पैंसठ स्कूल्स को शिक्षा सत्र दो हज़ार बाईस तेईस की फीस अब तक नहीं मिली है। गर्मी का सीजन शुरू होने के साथ ही बाजार में आम की डिमांड और सप्लाई दोनों बढ़ गई है। सफ़ेद आम की अच्छी आवक इस बार हुई है। यही वजह है कि पिछले साल के 80 से 100 रुपए किलो भाव के मुकाबले इस साल ये आम 60 से 70 रुपए किलो में बिक रहे हैं। इसके अलावा बाजार में बेगनपली, दशहरी, लंगड़े, सिंदूरी, केसर और हापुस आम भी आ गए हैं। हापुस आम को छोड़ दे तो उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश और गुजरात में आम की दूसरी किस्म की अच्छी पैदावार होने से बाजार में आम की अच्छी आवक बनी हुई है। राजस्थान में चूरू जिले के सहावा थाना में हेड कांस्टेबल एवं कांस्टेबल को तीस हजार रुपए की रिश्वत लेते रंगे हाथों गिरफ्तार किया गया। ब्यूरो के अनुसार ब्यूरो कार्यालय में परिवादी ने शिकायत दर्ज कराई कि हेड कांस्टेबल श्रवण कुमार और कांस्टेबल सतपाल जाट द्वारा उसके भाई के खिलाफ दर्ज मुकदमे में आरोपी नहीं बनाने एवं उसे पुलिस हिरासत से छोड़ने के लिए तीस हजार रुपए की मांग की गई। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।